हेलो दोस्तों, मिशन गवर्नमेंट जॉब के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे आप सबका स्वागत है। आज की वीडियो में मैं एक नई भर्ती के बारे में आपको बताऊंगी। NBE ने वेरियस पोस्ट पे रिक्रूटमेंट निकाली है। Junior assistant and other group C की पोस्ट है। इस वीडियो में मैं आपको सारा कुछ बताऊंगी कि क्या ये वैकेंसी है, इसके अंदर एज लिमिट क्या रहेगी, इसके लिए क्वालिफिकेशन प्रोसेस क्या रहेगा, इसका सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा, सिलेबस क्या है, कितना टाइम मिलेगा आपको एग्जामिनेशन में, एग्जाम जो है वो ऑफलाइन होगा या ऑनलाइन होगा, वो सारा कुछ मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगी। तो वीडियो को पूरा सुनना, बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। जो स्टूडेंट कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए एक बहुत अच्छा मौका है, क्योंकि आपको पता है कि कोरोना के कारण लगभग जो है सारे एग्जाम पोस्टपोन हो गए हैं। तो कोई भी मौका अगर आपके सामने आता है तो उसको बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है आपको, आपको हर एक मौके का पूरा पूरा फ़ायदा उठाना है। ओके, और ये तो एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। हाँ, इसमें जो फीस है वो बहुत ज़्यादा है, लेकिन फिर भी ये एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। जो स्टूडेंट्स अफोर्ड कर सकते हैं वो ये फॉर्म ज़रूर फिल करना। इसमें टोटल चार पोस्टें हैं, यानी जूनियर असिस्टेंट असिस्टेंट है, सीनियर अकाउंटेंट है, इस प्रकार से टोटल चार पोस्ट है। इसमें एक पोस्ट के लिए तो ज़रूर आप अप्लाई ज़रूर करना, फॉर्म ज़रूर फिल करना। और जो student CBSE junior assistant या पीछे जो सीबीएसई ने वेरियस पोस्ट निकाली थी, junior assistant, junior accountant, senior accountant, उनके जो जिन भी बच्चों ने पेपर दिए थे वो रिजल्ट का वेट कर रहे हैं, तो रिजल्ट आ जाएगा, आप लोग रिजल्ट का वेट मत करिए। बाकी जो भी एग्जाम आते हैं उनकी तैयारी ज़रूर करिए, उनके लिए ये एक बहुत अच्छा मौका है। जिन स्टूडेंट्स ने CBSE JUNIOR ASSISTANT और सीनियर असिस्टेंट या जो भी पोस्ट के लिए एग्जाम दिए थे, वहाँ पे जो मैथ और रीजनिंग का जो लेवल पूछा गया था वही सेम लेवल आपको इसके अंदर भी मिलने वाला है। बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट पेपर नहीं होने वाला है, ये बिल्कुल ईजी पेपर आपको मिलेगा। CBSE JUNIOR ASSISTANT और सीनियर असिस्टेंट का पेपर जिन्होंने दिया था, मैथ और रीजनिंग के अंदर students full out of full number लेके आए थे। मैं आप लोगों को वो पेपर भी दिखाऊंगी, क्योंकि आंसर की आ चुकी है, तो आप लोगों को मैं दिखाऊंगी कि कैसे बच्चों ने मैथ और रीजनिंग में full out of full score किया था। बहुत इजी लेवल होता है, तो वो स्टूडेंट्स ज़रूर फॉर्म फिल करें। और साथ में एक अच्छा मौका ये है कि क्योंकि ये जो फॉर्म है ना, ये ट्वेल्थ बेस पे भी है और ग्रेजुएशन बेस पे भी है। तो मैक्सिमम ऐसे स्टूडेंट होते हैं जिन्होंने ट्वेल्थ की होती है, ग्रेजुएशन की होती है, तो दोनों के लिए ये बहुत अच्छा मौका है। इस मौके का पूरा पूरा फ़ायदा आपने उठाना है। तो डिस्कस करते हैं हम क्या इस फॉर्म के अंदर बताया गया है, नोटिफिकेशन क्या है, वो सारा कुछ मैं आपको इसमें बता देती हूँ। ओके, तो शुरू करते हैं हमारी वीडियो। हाँ जी, तो ये हमारा नोटिफिकेशन है, ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, जो नेशनल बोर्ड ऑफ एग्जामिनेशन है उसकी ये रिक्रूटमेंट है। कब से फॉर्म फिल स्टार्ट होने वाले हैं, तो 11 जुलाई 2020 से आपके फॉर्म जो है वो फिल होना स्टार्ट हो जाएंगे। और कब तक आप फॉर्म फिल कर सकते हो, 31 जुलाई तक आप फॉर्म फिल कर सकते हो। और इसमें एग्जामिनेशन की डेट पहले ही बता रखी है। एग्जामिनेशन जो लेगा वो कौन सी कंपनी लेगा, टीसीएस जो है वो एग्जामिनेशन लेगा। जो आपका रेलवे है या जो भी बैंकिंग है, ये सारे जितने भी एग्जाम है ये टीसीएस ही कंडक्ट करवाता है।
सीबीटी यानी कंप्यूटर बेस आपका एग्जामिनेशन होगा, ऑफलाइन एग्जाम नहीं होने वाला, कंप्यूटर के ऊपर एग्जाम होगा। और इकतीस आठ दो हज़ार बीस यानी इकतीस अगस्त 2020 को आपका ये एग्जाम होगा, यानी कि आज 15 जुलाई है तो 15 जुलाई से लेके इकतीस आठ टोटल आपके पास 45 डेज है। जैसे कि CBSE JUNIOR ASSISTANT के अंदर आपको टाइम मिला था वैसे ही इसके अंदर भी आपको टाइम मिला है। कोरोना के कारण अगर एग्जाम पोस्टपोन भी होता है तो बहुत ज़्यादा टाइम तक वो पोस्टपोन नहीं होगा। जैसे कि रूस ने दावा किया है कि उसने कोरोना की मेडिसिन बना ली है और जितने भी ह्यूमन ट्रायल है वो पूरे हो चुके हैं। तो कहीं ना कहीं जुलाई बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है। अगर जुलाई में कोरोना की मेडिसिन आ जाती है तो बहुत जल्दी जो है वो सारा कुछ ठीक हो जाएगा, जो जितने भी एग्जामिनेशन है वो सारे आपके टाइम पर होने शुरू हो जाएँगे। तो ये बहुत अच्छा मौका है, आपने ये मौका बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करना। तो इकतीस आठ यानी कि आपने इकतीस अगस्त तक टारगेट लेके चलना है। सारा कुछ मैं आपको बताऊंगी कैसे तैयारी करनी है, कहाँ से तैयारी करनी है और मैथ और रीजनिंग में आपके full out of full number कैसे आएंगे, जीके में आप कैसे अच्छा स्कोर करोगे, इंग्लिश में कैसे अच्छा स्कोर करोगे। तो कौन कौन सी वैकेंसी है अभी, सीनियर असिस्टेंट की है, जूनियर असिस्टेंट की है, जूनियर अकाउंटेंट की है और स्टेनोग्राफर की है। तो टोटल चार वैकेंसी है हमारे, जिस प्रकार से सीबीएसई में था उसी प्रकार से इसमें भी टोटल चार वैकेंसी है। उसके बाद यहाँ पे मैक्सिमम एज कितनी दे रखी है, ट्वेंटी सेवन दे रखी है, यानी एज कितनी होनी चाहिए, बिलो ट्वेंटी सेवन होनी चाहिए। जो ट्वेंटी सेवन से ऊपर है वो ये फॉर्म फिल नहीं कर सकते, तो बिलो ट्वेंटी सेवन होनी चाहिए, ये आपको ध्यान रखना है। सभी के अंदर एज लिमिट जो है वो ट्वेंटी सेवन ही दे रखी है मैक्सिमम। और जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। जो सीनियर असिस्टेंट है इसके लिए हमें क्या चाहिए, इसके लिए आपको बैचलर डिग्री चाहिए, किसी भी स्ट्रीम में हो सकती है, चाहे आपने कॉमर्स से की है या आर्ट्स से की है या मेडिकल नॉन मेडिकल किसी भी स्ट्रीम से, ओके। उसके बाद है जूनियर असिस्टेंट, इसके लिए जो क्वालिफिकेशन है वो ट्वेल्थ होनी चाहिए आपके लिए, ट्वेल्थ पास होना चाहिए। जो स्टूडेंट ट्वेल्थ पास है वो जूनियर असिस्टेंट का फॉर्म जो है वो फिल कर सकते हैं। और उसके बाद जो भी कंप्यूटर नॉलेज वगैरह चाहिए वो बेसिक कंप्यूटर नॉलेज चाहिए, इसके लिए एसेंशियल नहीं है कि आपके पास कोई कंप्यूटर सर्टिफिकेट होना ही चाहिए। आपको सिर्फ ट्वेल्थ होनी चाहिए और डिग्री होनी चाहिए। चारों पोस्टों में यही है आपके पास, या तो ट्वेल्थ होनी चाहिए ट्वेल्थ वाली पोस्ट के लिए, या फिर जो डिग्री आपके पास है वो डिग्री वाली पोस्ट के लिए, ओके। उसके बाद जूनियर अकाउंटेंट के अंदर भी यही है कि इसमें बैचलर डिग्री होनी चाहिए, लेकिन इसमें जो बैचलर डिग्री आपसे मांगी गई है वो कॉमर्स में मांगी गई है। अगर आपने बीकॉम किया हुआ है तो आप जूनियर अकाउंटेंट का फॉर्म जो है वो फिल कर सकते हो, ठीक है। अगर आपके पास सिंपल डिग्री है तो आप सीनियर अकाउंटेंट का फॉर्म फिल कर सकते हो, ठीक है। अगर आपने सिर्फ ट्वेल्थ की हुई है तो आप जूनियर असिस्टेंट का फॉर्म फिल कर सकते हो। उसके बाद लास्ट जो हमारा स्टेनोग्राफर है, इसके अंदर भी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो ट्वेल्थ ही मांगी गई है, ये आपको ध्यान रखना है। लेकिन साथ में इसमें क्या मांगा गया है, स्टेनो की पोस्ट है तो आपको पता है यहाँ पे जो है टाइपिंग मांगी जाएगी। तो यहाँ पे टाइपिंग क्या है, जो तीस वर्ड पर मिनट है वो नॉर्मल टाइपिंग आपकी मांगी गई है और अस्सी जो है वो आपकी शॉर्ट हैंड टाइपिंग मांगी गई है। तो ये आपको ध्यान रखना है कि आपकी टाइपिंग स्पीड जो है वो आपको जो है वो स्टेनो आपको आनी चाहिए, ये यहाँ पे ज़रूरी है, ओके। अब यहाँ पे नेक्स्ट प्रोसेस क्या रहेगा, एजुकेशन क्वालिफिकेशन मैंने आपको बता दी, एज लिमिट मैंने आपको बता दी। टोटल इसमें वैकेंसी कितनी है, तो नाइन्टी वैकेंसीज है इसमें टोटल। यहाँ पे आप देख पा रहे हो अलग अलग पोस्ट के लिए अलग अलग वैकेंसी है। सबसे पहले है सीनियर असिस्टेंट के लिए टोटल 18 वैकेंसी है, जिसमें जनरल के लिए 11 है, एससी के लिए दो है। वैकेंसी कम है, लेकिन इसमें कंपटीशन भी कम होगा, बहुत ज़्यादा कंपटीशन इसमें नहीं होने वाला। जूनियर असिस्टेंट में टोटल 57 वैकेंसी है, जूनियर अकाउंटेंट में सेवन वैकेंसी है और स्टेनोग्राफर के अंदर तो दो ही, स्टेनोग्राफर के अंदर टोटल वैकेंसी जो है वो आठ है। ओके, तो ये आपने थोड़ा सा ध्यान रखना है। वैकेंसी कम है, टोटल 90 वैकेंसी है, लेकिन एक मौका है आप लोगों को, ये मौका जो है वो छोड़ना नहीं है, क्योंकि इसका एग्जामिनेशन बिल्कुल भी टफ नहीं आता है। हमें तो एक ही सीट चाहिए, अगर वैकेंसी 9000 आती है तो भी एक सीट चाहिए, अगर वैकेंसी 90 है तो भी हमें एक ही सीट चाहिए, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। उसके बाद आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हो, कंप्यूटर पे एग्जामिनेशन होगा इसका। अब यहाँ पे आप देख सकते हो एप्लीकेशन फ़ीस कितनी है। बहुत सारे बच्चे जो हैं वो इतनी ज़्यादा फीस जो है वो अफोर्ड नहीं कर पाते हैं, तो इसलिए इसमें कंपटीशन ऑलरेडी कम हो जाता है। जो फीस है वो कितनी है यहाँ पे, जनरल वालों के लिए कितनी है यहाँ पे 1500 है, ये आपको ध्यान रखना है। 1500 रुपीज़ फीस यहाँ पे जनरल कैटेगरी के लिए रखी गई है। उसके बाद जो 750 फीस है, जीएसटी चार्जेस इसमें अलग से रहेंगे। 750 जो फीस है वो किस किस के लिए रखी गई है, एससी के लिए, एसटी के लिए, पीडब्ल्यूडी के लिए, ओबीसी के लिए, ईडब्ल्यू ईडब्ल्यूएस के लिए और वुमेन कैंडिडेट के लिए। यानी यहाँ पे आप लोगों को समझना क्या है, जो जनरल कैंडिडेट के अंदर जो मेल आते हैं जिनके पास ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट नहीं है, जो सिंपल जनरल कैटेगरी के अंदर आते हैं, उनकी फ़ीस कितनी है, फिफ्टीन हंड्रेड उनको पे करना पड़ेगा। उसके बाद चाहे जनरल कैटेगरी के अंदर जो मेल आते हैं, अगर उनके पास ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट है तो उनकी फ़ीस कितनी लगेगी, सेवन फिफ्टी लगेगी। और बाकी चाहे आप फीमेल हो, जनरल कैटेगरी में आते हो या किसी भी कैटेगरी में आते हो, आपकी फ़ीस जो है वो सेवन फिफ्टी ही रहेगी। S C, S T, O B C जो भी है उन सभी की फ़ीस कितनी रहने वाली है, सेवन फिफ्टी रहने वाली है। तो फीस जो है वो बहुत ज़्यादा है, आप लोगों को ये थोड़ा सा अगर आप अफोर्ड कर सकते हो तो फॉर्म ज़रूर फिल करना। हाँ, इतना ध्यान रखना है, अगर टोटल चार पोस्टें हैं, अगर आप अलग अलग सभी पोस्टों के लिए एलिजिबल हो, सबके लिए फॉर्म फिल करना चाहते हो तो आपकी फ़ीस जो है वो अलग अलग लगेगी, ये भी आपको ध्यान रखना है। यानी अगर आप एक जनरल कैटेगरी का अगर मेल जो है जिसके पास ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट नहीं है वो चारों पोस्टों के लिए अप्लाई करता है तो उसकी टोटल छः हज़ार जो है वो examination fees plus GST charges अलग से लगेंगे, ये आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। ओके, तो यहाँ पे उसके बाद हम सिलेबस की बात कर लेते हैं। तो ये हमारा सिलेबस है, सभी के लिए सिलेबस सेम है, सिर्फ लेवल का फ़र्क होगा, जो ग्रेजुएशन बेस है और जो प्लस टू बेस है, ठीक है। दो ही एग्जामिनेशन है यहाँ पे, एक तो ग्रेजुएशन बेस वाली पोस्टें हैं और एक प्लस टू बेस वाली पोस्टें हैं। जो प्लस टू बेस जो सिलेबस है वो बिल्कुल सेम रहने वाला है, लेकिन जो एग्जामिनेशन का लेवल है वो डिफरेंट रहने वाला है। ग्रेजुएशन वाला थोड़ा सा लेवल हाई होगा और प्लस टू वाले का लेवल जो है वो कम होगा। टाइम बहुत ज़्यादा है यहाँ पे, टोटल 180 मिनट मिलने वाले हैं पेपर के अंदर। तो यहाँ पे रीजनिंग जो है वो 50 नंबर की है, मैथ भी 50 नंबर का है, जीके भी 50 नंबर की है और इंग्लिश भी 50 नंबर की है। तो टोटल 200 क्वेश्चन होंगे, 200 नंबर का होगा। नेगेटिव मार्किंग का नोटिफिकेशन में कहीं भी मेंशन नहीं है। जहां तक की बात है, जैसे CBSE JUNIOR ASSISTANT के अंदर अंदर जो negative marking CBSE junior assistant वाला सेम अगर फॉलो करते हैं तो हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती। जैसे नोटिफिकेशन में कहीं भी कोई मेंशन नहीं है तो यहाँ पे हम कुछ बता नहीं सकते कि इसके अंदर जो नेगेटिव मार्किंग है वो है या नहीं है, ठीक है। तो ये इसका एग्जामिनेशन सिलेबस है। आप लोगों को कैसे तैयारी करनी है वो सारा कुछ मैं आप लोगों को बताऊँगी। ऑलरेडी हमने चैनल के ऊपर अगर आपको रीजनिंग के अंदर 50 में से 50 नंबर लेने हैं तो चैनल के ऊपर मैंने कंप्लीट रीजनिंग करवा रखी है, एक भी क्वेश्चन आपका रीजनिंग में बाहर नहीं आएगा। अभी सिर्फ एक या दो लेक्चर्स पेंडिंग है उसके अंदर, जो वो भी कंप्लीट करा दिए जाएंगे। जो डीआरडीओ के अंदर जो रीजनिंग पूछी जाएगी सेम वही रीजनिंग जो एसएससी में पूछी जाएगी या डीआरडीओ में पूछी जाएगी वही सेम रीजनिंग यहाँ भी पूछी जानी है। तो 50 के 50 नंबर 100% गारंटी के साथ आपके आ सकते हैं अगर वो आप सारे के सारे लेक्चर, जितनी भी क्लासेज है उसके अंदर 50 से 60 क्लासेज है, अगर वो सारी सुन लेते हो तो रीजनिंग में आपका एक भी नंबर नहीं कटेगा, ठीक है। उसके बाद रह गया हमारे पास मैथ। इसी प्रकार से मैथ की भी इतनी क्लासेज हैं, अगर वो आप सारा मैथ कंप्लीट कर लेते हो तो मैथ में भी आप 45 प्लस आराम से स्कोर कर सकते हो। और जो अगर जैसे CBSE JUNIOR ASSISTANT में बच्चों ने हमसे तैयारी की थी या फिर मैथ, अ, डीआरडीओ के लिए तैयारी की थी, बच्चों ने फुल आउट ऑफ फुल भी स्कोर किया है तो आप 50 में से 50 भी ले सकते हो। उसके बाद है जीके। जीके तो मैंने चैनल के ऊपर बहुत सारी जीके की वीडियो डाल रखी है, अगर आप एक बार सुनोगे तो आपको बहुत सारी जीके ऑटोमेटिक याद हो जाएगी, आपको याद करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। और इंग्लिश की क्लासेस बहुत जल्दी चैनल के ऊपर शुरू करेंगे अगर आप लोगों का रिस्पॉन्स अच्छा रहा तो। सबकी प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सारा सिलेबस आप मैथ का, रीजनिंग का और जीके का वहाँ से कंप्लीट कर सकते हो। टाइम कम है तो एक दिन में आपको ज़्यादा से ज़्यादा सिलेबस कंप्लीट करना पड़ेगा। अगर जो पेपर है वो 31 अगस्त को ही होगा तो टाइम आपके पास सिर्फ 45 डेज है। ओके, तो ये आपके पास सिलेक्शन प्रोसेस है। इसमें जो सिलेक्शन प्रोसेस है, एग्जामिनेशन होगा सिर्फ आपका, और उसके बाद क्या होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। लेकिन जो स्टेनो वाली पोस्ट है उसके अंदर आपका स्किल टेस्ट भी होगा, ये आपको ध्यान रखना है क्योंकि उसमें टाइपिंग मांगी गई है। तो बाकी जो तीनों पोस्टें हैं उसमें सिर्फ एक एग्जाम है और कुछ भी नहीं है, कोई टाइपिंग का कोई झंझट नहीं है। उसके बाद सिर्फ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और एग्जाम में जो आप नंबर लेके आओगे उसके बेस पे आपका सिलेक्शन होगा। लेकिन जो स्टेनो वाली पोस्ट है उसके अंदर आपका स्किल टेस्ट भी होगा और उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, फिर आपका सिलेक्शन होगा। ओके, सैलरी इसमें बहुत अच्छी है, बहुत अच्छा मौका है आपके पास, फॉर्म ज़रूर फिल करना। और अगर आपको किसी भी प्रकार से कोई भी हेल्प चाहिए कि आपको कुछ समझ नहीं आ रहा तो आप लोग नीचे मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो। Thank you.